जी, तीसरे वेव के आने की संभावना पर अटकलें लगाई जा रही हैं और बहुत सारे वैज्ञानिकों ने बहुत सारी फोरकास्टिंग की कि अगस्त के एंड में आएगा, सितंबर के एंड में आ जाएगा। अब हम कह रहे हैं कि त्योहारों का मौसम आ गया है तो पिछले साल की तरह त्योहारों के बाद शायद कोविड की थर्ड वेव आ जाए। इसकी संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता है कि थर्ड वेव आ सकती है। हम निश्चित तौर पे ये नहीं कह सकते कि थर्ड वेव का थर्ड वेव का जो रिस्क है या जो संभावना है वो पूरी तरह से टल गई है। ये क्यों आएगी? अगर ये सवाल उठता है ये क्यों आएगी, तो इसकी दो ही वजह हो सकती हैं। अगर वायरस में म्यूटेशन हुआ और जो म्यूटेंट वायरस बनेगा वो अगर वैक्सीन जंप कर सकता है, यानी वैक्सीन उसके अगेंस्ट में प्रभावशाली नहीं है अभी वर्तमान उपलब्ध वैक्सीन, तो उससे थर्ड वेव आने की संभावना बढ़ती है। और दूसरी तरफ अभी भी देखिए कि पूरा टीकाकरण यानी दोनों डोजेज लगने का कार्यक्रम पूरे राष्ट्र में और अधिकांश पॉपुलेशन में संभव नहीं हो पाया है। पूरे प्रयास जारी हैं कि जल्दी से जल्दी हम दोनों डोजेस और लगा दें, लेकिन ऑब्वियस है कि इसमें थोड़ा समय लगेगा। तो जब तक ये पूरी की पूरी जनता हमारी प्रोटेक्टेड नहीं हो जाती है, यानी पार्शियली इम्यूनाइज्ड और अनइम्यूनाइज्ड लोग जब तक कम्युनिटी में अवेलेबल हैं, तब तक कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर का पालन नहीं करने से भी थर्ड वेव आने की रिस्क उतनी है जितनी म्यूटेशन की वजह से है। इसलिए मैं फिर रिपीट करता हूं कि कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर का पालन, मास्क लगाना, उचित दूरी बनाए रखना, अपने हाथों को साफ रखना, ये काम हमें अपनी जीवनचर्या में जीवन शैली की तरह अपना लेना चाहिए और इससे हमें अभी निजात नहीं मिल सकती। ये व्यवहार ही हमें अल्टीमेटली थर्ड वेव से बचाएगा। इवन अगर म्यूटेशन की वजह से भी थर्ड वेव आती है तो हमारा कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर उस म्यूटेशन की वजह से आने वाले थर्ड वेव को भी रोक सकता है, जैसा कि पहले देखा गया है।